नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 35 इयर्स है और एक महिला का पाम है। इस पाम का कलर देखिए कितना सुंदर है। जब इस तरह का कलर हो तो व्यक्ति के जीवन में समृद्धि अच्छी खासी रहती है और खर्च का पैमाना भी अच्छा खासा रहता है। यहाँ पर एक अच्छी सी धनुषाकार साइन बन रही है। जब इस तरह की साइन बनती है तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसको ये लोग ग्रैब कर पाते हैं। बहुत पतली रेखा वाला हाथ है ये। ये हाथ की साइज देखे तो ये एक रेक्टेंगल शेप है, तो ज़्यादातर बोलकर या बैठे-बैठे व्यक्ति जीवन में काम करते हैं। और अंगूठा देखे तो थोड़ा सा बैंड हो रहा है, तो मित्रतापूर्ण व्यवहार रहता है व्यक्ति का। पर फर्स्ट फैलेंज काफ़ी नुकीला है, तो कार्य के प्रति जिद भी होती है। और सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, तो व्यक्ति तथ्यों के साथ, लॉजिक के साथ अपनी बात बता पाता है। पर यहाँ पर पैडिंग थोड़ी सी कम है, तो व्यक्ति कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ नेचर का भी रहता है। फर्स्ट उंगली अच्छी खासी बैंड हो रही है, तो व्यक्ति में धार्मिक भावना होती है। और इनके उंगलियों के फैलेंज बड़े-बड़े हैं, तो ये बहुत ज़्यादा एनालिटिकल पर्सनालिटी होगी। और सूर्य की उंगली बहुत बड़ी है, तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा हिम्मती स्वभाव का होता है। जेब में पचास हज़ार हो और अगर पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो ऐसे लोग ले सकते, इतने हिम्मती स्वभाव के होते हैं। छोटी उंगली फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंच रही है, तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट, अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में कहीं ना कहीं व्यक्ति कमज़ोर होता है और वो हाथ पर भी छलक रहा है। थर्ड फैलेंज सपाट है, तो व्यक्ति में बिजनेस सेंस काफ़ी अच्छा होता है। बुध पर्वत पर देखें तो बुध पर्वत अपने आप में उभार है, तो व्यक्ति सुंदर होता है, उसकी वाणी बहुत अच्छी होती है, बिजनेस सेंस काफ़ी अच्छा होता है। प्लस बेसिक टेक्नोलॉजी और साइंस का भी नॉलेज, बेसिक नॉलेज व्यक्ति चाहे कॉमर्स का भी हो तो उसको रहता ज़रूर है अगर आपका बुध पर्वत अच्छा है। और उस पर बहुत सारी खड़ी लाइनें भी है, तो व्यक्ति को ही और ज़्यादा स्मार्ट बनाती है और व्यक्ति ज़्यादा सुंदर बनता है जब यहाँ पर ज़्यादा लाइनें होती है। तो अब sun mount पे चले तो sun mount पे एक रेखा इनकी यहाँ से चली और यहाँ आकर ये मूड, यहाँ आकर मुड़ रही है और यहाँ से एक और रेखा शुरुआत हो रही है और ये सीधी चल रही है। प्लस एक दो रेखा बीच बीच में और है, यानी ये मल्टी टैलेंटेड व्यक्तित्व होगा इनका जब इस तरह की सनलाइन होती है तो। हाँ, बीच में ब्रेक भी हो रही है तो ये एक माइनस पॉइंट है। कंटिन्यू हो तो इसका चार्म ही अलग होता है, पर फिर भी कंफर्टेबल इनकम की ओर इशारा जाता है। और जहाँ पर कमज़ोर पड़ रही है वहाँ पर फेट लाइन अच्छी है, तो ज़्यादा तकलीफ जीवन में आने वाली नहीं है। और एक ऐसी साइन है जो इनके जन्म के बाद इनका परिवार संपन्न हुआ होगा जहाँ पीहर में जहाँ जन्म लिए होंगे वहाँ, और इनसे कंफर्म भी किया है यस ऐसा हुआ है। और जहाँ ससुराल में आए होंगे वहाँ पर भी संपन्नता बड़ी होगी, क्योंकि ये शुक्र वलय वाला व्यक्ति जहाँ आम इंसान एक हज़ार कमाता है वहाँ पर ये लोग अच्छे खासे पैसे कमाते, लाखों और अच्छा हाथ हो तो करोड़ों कमाते। तो ये एडवांटेज इनको मिला होगा। एक ऐसी साइन है यहाँ पर और ये बहुत बड़ा स्क्वायर है, तो हंड्रेड परसेंट जीवन में कभी न कभी इंटरनेशनल लेवल का काम इनके जीवन में होगा, चाहे इनका या इनके हस्बैंड का। फैला हुआ कामकाज जिसे कहते हैं, वो इनका कभी न कभी ये स्क्वायर इस तरह का कार्य इनके जीवन में कराएगा। अब चलते इनके यहाँ पर, यहाँ पर देखें तो विद्या रेखा बनी हुई है और साथ में एक छोटी रेखा भी है। तो जब यहाँ पर विद्या रेखा होती है तो व्यक्ति बेसिक नॉलेज अच्छा खासा रखता है और बेसिक नॉलेज के कारण लोग इनको पूछ पूछ कर काम करते हैं और ये सिलसिला बुढ़ापे तक चलता है, बचपन से लेके बुढ़ापे तक। पर साइड में जब छोटी लाइन आ जाती है तो व्यक्ति को अपने ज्ञान पर घमंड भी रहता है। अब इनके शनि पर्वत पर देखें तो देखिए एक लाइन यहाँ से निकलकर सूर्य पर्वत की ओर जा रही है और ये उम्र होगी इनकी उस समय 42 के आसपास, 41 42 के आसपास ये लाइन सूर्य पर्वत की ओर जा रही है और साथ में एक और लाइन यहाँ से सूर्य पर्वत की ओर देख रही है। अब जब इस तरह की फेट लाइन होती है तो जनरली देखा जाता है व्यक्ति का विदेश से संबंध आता है, यानी विदेश से आय के साधन उत्पन्न होते हैं और ये स्क्वायर भी उस तरफ इशारा कर रही, फैला हुआ कामकाज। एक शो ये हो रहा है। यहाँ पर देखें तो कंटिन्यू बहुत सारी रेखाएं हैं और एक दो रेखाएं और सूर्य पर्वत की ओर देख रही है। तो जीवन में विदेश से धन प्राप्ति के योग तो इनके लिखे हुए और शनि पर्वत एकदम फ्लैट है तो व्यक्ति आलस क्या होता है पता ही नहीं होता, एक्टिव रहता है जीवन में और बुढ़ापे तक कंटिन्यू इनकम होती रहेगी और कई माध्यमों से पैसा आएगा। जब फेट लाइन पर आएंगे तब उसका काफ़ी डिस्कस करेंगे इस चीज़ का। एक यहाँ पर फिश साइन बनी हुई है, इसका पैसे से कोई लेना देना नहीं। ये जब साइन होती है इसका पैसे से कोई लेना देना ही नहीं होता। इनका धर्म के बारे में पूरा नज़रिया अलग होता है, ये किसी को बता नहीं पाते और किसी को बता भी दिया तो वो समझ भी नहीं पाएगा इनका नज़रिया। और यहाँ पर अगर स्क्वायर बनते होंगे तो व्यक्ति को पुश्तैनी ज़मीन जायदाद का लाभ मिलता है।
अब जुपिटर माउंट देखें तो ये एक प्रॉब्लम वाला है। जब भी आपको कहीं पर भी आपको ये पार्ट उभार दिखे तो व्यक्ति के जीवन में सांसारिक और पारिवारिक समस्याएं रहती ही है, हंड्रेड परसेंट। इसका उपाय मैं इनको दे दूंगा। ये पार्ट अगर उभार है तो ये डिस्टर्ब वाला है। बहुत बार किसी का यह ये पार्ट उभार रहता है। जुपिटर माउंट कहीं पर भी एक तो छोटा है, यानी परिवार से दूर रहेंगे। दूसरा इनकी जो जीवन रेखा है वो भी लंबे चल रही है, यानी परिवार से दूर, जन्मस्थल से दूर व्यक्ति का विकास होता है। और इनकी तो जिस तरह से लाइन दिख रही है, भविष्य में ये फॉरेन में भी सेटल हो सकते हैं, उस पर मैं आऊँगा। और यहाँ पर एक स्क्वायर भी बन रहा है। ये व्यक्ति को बत्तीस साल के पहले प्रॉपर्टी दिलाता है और छत्तीस साल में अथॉरिटी पोजीशन पर व्यक्ति पहुंचता है। और एक, दो, तीन, चार, ये मल्टीपल इनकम की लाइन है। तो मल्टीपल इनकम भी होगी, थोड़े से सेवाभावी भी होते इस तरह के लोग जब लाइनें ज़्यादा होती है, ये भी इनमें खासियत होती है। और बहुत सारे स्क्वायर है, बड़ा स्क्वायर भी है तो व्यक्ति बड़े घर में भी रहने का सौभाग्य प्राप्त होता है और बोलने के कार्य में मास्टर होते हैं। पर ये केवल जुपिटर माउंट यहाँ से डिस्टर्ब है, तो पारिवारिक और सांसारिक समस्याएं जीवन में रहती है व्यक्ति को। और छोटा गुरु पर्वत है तो परिवार से दूर इनको रखेगा। और यहाँ पर देखें तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ये जब लाइनें होती है तो व्यक्ति चिंतित स्वभाव का रहता है, कहीं ना कहीं चिंता सताती रहती है। तो इसका बेस्ट इलाज है इलाज है भोलेनाथ के मंदिर पर डेली जल चढ़ाइए और मेडिटेशन करिए, ये रेखाएं निकल जाएगी। और अंदरूनी मंगल मध्यम टाइप का, न ज़्यादा अच्छा है न ज़्यादा बुरा है, तो शरीर की एनर्जी मध्यम टाइप की होगी। भारी मंगल भी देखे तो बहुत ज़्यादा उभार भी नहीं है और बहुत ज़्यादा दबाव भी नहीं है, तो व्यक्ति किसी से तो बहुत एनर्जी के साथ मिलेगा और किसी को पहले चेक करेगा सामने वाला भरोसे लायक है कि नहीं, फिर आगे बढ़ेगा। अब इनके चंद्र पर्वत पर चलते हैं। चंद्र पर्वत देखिए कितना अच्छा है। हाँ, थोड़ा सा यहाँ से दबा है तो व्यक्ति बातें बहुत ज़्यादा करता है जब यहाँ पर दबा होता है, इसके अलावा कोई माइनस पॉइंट नहीं। और इस तरह का चंद्र पर्वत व्यक्ति का विदेश से संबंध लाता ही है किसी न किसी तरह। और साथ में इनकी तो जीवन रेखा ही पूरी चंद्र पर्वत को छू रही है, या तो अपने जन्मस्थल से दूर ये विकास करते या फॉरेन में सेटल हो जाते, इस तरह का माहौल इनके जीवन में बनता है। एक तो चीज़ ये होगी। चंद्र पर्वत अच्छा होता है तो व्यक्ति को पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी कोई ना कोई वस्तु बहुत भाती है।
इनकी परचेस पावर काफ़ी पावरफुल होती है। वस्तु खरीद कर लाएंगे दस हज़ार की दिखेगी बारह तेरह हज़ार की, पंद्रह हज़ार की। एक तो ये भी खासियत होती है और रिफाइंड सोच होती है। अब इनके हाथ में देखें तो कोई स्ट्रॉन्ग मनी ट्रायंगल बन नहीं रहा है, एक छोटा सा मनी ट्रायंगल बन रहा है, पर एक ग्रेटर ट्रायंगल जरूर इनके हाथ में टूट छोटी मोटी रेखाओं को मिलाकर बन जरूर रहा है। तो ये एंड तक में, बुढ़ापे तक में अच्छे खासे समृद्ध बनेंगे। हाँ, थोड़ा सा ओपन है कहीं कहीं पर, पर उसको दूसरी रेखा कवर कर रही है। हो सकता है जब समय अच्छा है ये रेखा कंप्लीट बन जाए तो ये काफ़ी बड़ा ग्रेटर ट्रायंगल बनेगा और अच्छी खासी संपत्ति अपने जीवन में जमा करेंगे। और शुक्र वलय वाला हाथ है तो संपत्तियां तो जीवन में आने ही वाली है और ऑफशूट भी काफ़ी है इनके जीवन में। अब इनके शुक्र पर्वत को देखे, देखिए ये इतनी लाइनें हो व्यक्ति के जीवन में तो ये पेनफुल रहती है। व्यक्ति को ऐसा लगता है जैसे किसी ने लोखंड की जंजीरों से बांध के रखा है, इस तरह की फीलिंग ये लाइनें देती है। और इसका पूजा का इलाज है मैं इनको दे दूंगा। और शुक्र पर्वत ना ज़्यादा उभार है ना ज़्यादा दबा हुआ है, मध्यम टाइप का मध्यम फल इनको जीवन में देगा। बहुत ज़्यादा लग्जरी के पीछे भी नहीं जाते होंगे और बहुत ज़्यादा लग्जरी से दूर भी भागते होंगे, मध्यम टाइप का माइंड होगा इनका। पर ये रेखा है जो बारीक रेखा है, ये व्यक्ति के जीवन में डिस्टर्बेंस लाती है। इसका उपाय मैं इनको दे दूंगा। अब इनकी हृदय रेखा को देखते हैं। हृदय रेखा एक जा रही है गुरु पर्वत की ओर, ये शाखा, ये जब शाखा होती है तो व्यक्ति के जीवन में सरकारी लाभ या पॉलिटिकल लाभ या व्यक्ति पैसे वाला, ससुराल पैसे वाला, उस तरफ ये इशारा जाता है। और एक हृदय रेखा इनकी यहाँ से शुरुआत होकर ये इस तरह से बढ़ रही है और यहाँ पर फ्लड लाइन भी है, तो व्यक्ति थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। और जब इस तरह की हृदय रेखा तो मन में एक गुस्सा हमेशा बना रहता है। जब आपकी हृदय रेखा मंगल क्षेत्र की ओर जाती है तो हमेशा गुस्सा बना रहता है। एक तो ये, दूसरा इनमें एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा रहती है और सिस्टम से काम करने वाले लोग होते हैं। बचपन से ही आदर्शवाद पर चलते, यानी कोई आदर्श बना लिए रहते, इसी तरह जीना, उसमें जरा सा भी ऊंच नीच हो जाए तो ये डिस्टर्ब हो जाते। एक तो चीज़ ये, प्लस एक्सपेक्टेशन ज़्यादा होती है। इसके कारण पारिवारिक मामलों में कभी-कभी समस्या क्रिएट होती है, पर कमर्शियल लेवल पर इस तरह की हार्ट लाइन सफलता भी दिलाती है, क्योंकि ये लोग सिस्टम में काम करते और हाथ के नीचे के लोगों से भी इसी तरह काम ले पाते और ज़्यादा काम ले पाते तो ज़्यादा सक्सेसफुल होते। तो ये दोनों एडवांटेज प्लस माइनस साथ में चलते हैं। और हृदय रेखा काफ़ी सिंपल है तो जीवन तो उत्तम जिएंगे। अब सेम माइंड लाइन देखें तो गुरु पर्वत से ही शुरुआत हो रही है और ये सीधी चलकर यहाँ तक चल रही है। जब इस तरह की माइंड लाइन हो गुरु पर्वत से तो व्यक्ति महत्वाकांक्षी होता है और अपनी महत्वाकांक्षा पूरी भी करता है। और ऐसी माइंड लाइन पर बीच बीच में ये जो डार्क होती है ये टेंस लाती है। जैसे ये पीरियड होगा इनके उम्र का लगभग छब्बीस अट्ठाईस से लेके तीस तक का पीरियड टेंस में गया होगा और उसके बाद ये यहाँ पर भी डिस्टर्बेंस दिख रहा है। बत्तीस से लेकर छत्तीस तक का पीरियड टेंस में रहा होगा और उसके बाद माइंड लाइन सीधी चलकर आगे बढ़ रही है। अब इनकी हृदय रेखा, जीवन रेखा पर देखें तो पहले छोटी छोटी बारीक रेखा है, राहु रेखा है, उसके बारे में डिस्कस करते। एक बत्तीस के आसपास राहु रेखा ने काटा, एक चौंतीस के आसपास राहु रेखा ने काटा, एक थर्टी फाइव थर्टी सिक्स के आसपास राहु रेखा काट रही है और यहाँ पर ही उसके एक आध दो साल के बाद ऑफशूट भी है, तो कोई ना कोई सफलता भी इनको अड़तीस के आसपास मिलती हुई दिख रही है। उसके बाद इनके जीवन में फोर्टी वन में एक राहु रेखा हल्की सी काट रही है, एक फोर्टी टू में हल्की सी काट रही है और एक फोर्टी फोर में काट रही है। ये पीरियड में भी कोई ना कोई रुकावटें आएगी, पर साथ में यहाँ पर भी ऑफशूट बने हुए हैं, तो अच्छे और बुरे दोनों समय इनके साथ चलेंगे। पर ऐसी कोई स्ट्रॉन्ग राहु रेखाएं नहीं है कि जिसके कारण बहुत ज़्यादा उन्नीस बीस हो जाए व्यक्ति के जीवन में। और उसके बाद लास्ट राहु रेखा 53 के आसपास है, ये भी पतली है और ये लगभग 50 के आसपास इनके जीवन में एक और परिवर्तन आएगा और जीवन की गाड़ी सीधी चल रही है। और यहाँ पर एक फिश साइन बन रही है, ये व्यक्ति को जीवन में एनर्जी देती है, यानी ऐसे लोगों की जो ऊर्जा होती है काम करने की वो ज़्यादा होती है। ये डायरेक्ट बेनिफिट नहीं देती, इनडायरेक्ट बेनिफिट देती है। शरीर में ऊर्जा होती है इस फिश साइन के कारण जीवन रेखा पर केतु के पास, और ज़्यादा काम करते हैं और ज़्यादा पैसा कमाते हैं, इस तरह की मानसिकता इनकी रहती है। और जीवन रेखा पूरी चलकर चंद्र पर्वत की ओर जा रही है। या तो ऐसे लोग अपने जन्मस्थल से दूर विकास करते या इनके जिस तरह का चंद्र पर्वत है तो हंड्रेड परसेंट विदेश से संबंध आता हुआ दिख रहा है, विदेश में भी सेटल हो सकते हैं। और चांसेस काफ़ी उज्जवल है इनके विदेश से, क्योंकि वो बहुत बड़ा स्क्वायर प्लस अच्छी सी फेट लाइन सूर्य पर्वत की ओर जा रही है। अभी इनकी फेट लाइन को समझे, यहाँ से लथड़ाते लथड़ाते चल रही है फेट लाइन, और एक लगभग तीस के आसपास, इकतीस के आसपास, एक बत्तीस के आसपास कट है, तो उस पीरियड में कोई ना कोई रुकावट आई होगी। एक थर्टी सेवन के आसपास है, एक फोर्टी वन के आसपास है, और उसके बाद भी छत्तीस के आसपास कोई ना कोई कमाई के रास्ते में बदलाव दिख रहा है। और ये चलकर यहाँ तक चली और इसमें से एक शाखा निकलकर सूर्य पर्वत की ओर जा रही है। ये लगभग पचास के आसपास, फिफ्टी वन के आसपास ये रेखा सूर्य पर्वत की ओर जा रही है। यहाँ फोर्टी वन, फोर्टी टू के आसपास एक रेखा सूर्य पर्वत की ओर जा रही है। एक और रेखा फोर्टी वन, फोर्टी टू के आसपास डेवलप हो रही है। और ऐसी बहुत सारी इनकम की रेखाएँ है जो इनको मल्टीपल इनकम क्रिएट होगी इनके जीवन में। तो इनकम की तो कोई कमी इनके हाथ में दिख नहीं रही है, कंटिन्यू बुढ़ापे तक इनकम की रेखा है, कहीं पर भी रुकावट इनकम में दिख नहीं रही है। हाँ, स्ट्रॉन्ग मनी ट्रायंगल नहीं है तो राहु रेखा आएगी, उस समय तकलीफ ज़्यादा होगी पैसे के मामले में, क्योंकि स्ट्रॉन्ग मनी ट्रायंगल नहीं है। पर टूट फूट रेखाओं से एक ग्रेटर ट्रायंगल जरूर बन रहा है। ये वर्तमान में इतना अच्छा नहीं है, पर ये भविष्य में बहुत अच्छा लाइन अगर बन गई और इस तरह के भी रही तो भी अच्छी खासी संपत्ति अपने जीवन में जमा करेंगे। तो पैसे के मामले में तो ये हाथ में मुझे कोई कमी लग नहीं रही है, क्योंकि बहुत सारे ऑफशूट है इनके हाथ में। ये देखिए, कंटिन्यू हर चार पाँच सालों में एक ऑफशूट जा रहा है, कंटिन्यू ऑफशूट इनके हाथ में बने हुए, तो ग्रोथ तो इनको मिलने ही वाली है। आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे। और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।